योगी आदित्यनाथ जी की इस लोकप्रिय सरकार ने बहुत ही विकास परक बजट पेश किया। खुद अपने स्वयं के पिछले साल के 2018-19 के बजट से 12% अधिक का बजट, चार लाख सत्तानवे हज़ार करोड़ से ज़्यादा का बजट उत्तर प्रदेश का अब तक का सबसे बड़ा बजट पेश किया है। और जैसी उम्मीद की जा रही थी, जिस तरह हमारी सरकार की नीतियां हैं, किसानों के लिए इसमें सर्वाधिक प्रावधान किए गए हैं और कानून व्यवस्था को भी थानों के नवनिर्माण, फायर स्टेशंस, नए संसाधन, इन पर भी पर्याप्त प्रावधान किए गए हैं। इस बजट के अंदर जो इस समय एक ज्वलंत समस्या छुट्टा अन्ना पशुओं की है, उसके लिए भी पर्याप्त राशि जो है कांधा और गौवंश संरक्षण के केंद्र बनाए जाने पर पर्याप्त राशि की व्यवस्था की गई है। इसके साथ साथ विकास परक जितनी भी परियोजनाएं हैं सबके अंदर प्रावधान किए गए हैं। उत्तर प्रदेश में बेहतर कानून व्यवस्था, किसानों के लिए हर तरह से लाभकारी, और चाहे वो भंडारण का क्षेत्र हो, चाहे उत्पादन का क्षेत्र हो, साथ ही यह रोजगार के भी सृजन में और इंफ्रास्ट्रक्चर में अवस्थापना सुविधाएं, सड़कें, पुल पुलिया के निर्माण में भी बहुत ही सकारात्मक इस बजट में प्रावधान किए गए हैं। इसके लिए योगी आदित्यनाथ जी अभिनंदन और बधाई के पात्र हैं। और ख़ास करके इसमें जो एक चीनी मिलों के, जितनी चीनी मिलें सब बसपा की सरकारों ने और कुछ अंश तक सपा की सरकारों ने बेची थी, उन सब के पुनर्संचालन तो कर ही रहे हैं और रुकी चीनी मिलों के भी पुनर्संचालन के लिए प्रावधान किए गए हैं। ये उत्तर प्रदेश को फिर से जो भारत सरकार का लक्ष्य है कि दुनिया का नंबर एक चीनी उत्पादक देश एक बार ब्राज़ील को भी पीछे पछाड़ करके उत्तर हिंदुस्तान बने, तो जब तक उत्तर प्रदेश चीनी के क्षेत्र में फिर से आगे नहीं आएगा, हिंदुस्तान आगे नहीं जा सकता, क्योंकि हिंदुस्तान में उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा चीनी उत्पादक राज्य। विपक्ष को मेरी सलाह है कि चुनाव राजनीति का एक अपरिहार्य अंग है और जो राजनीतिक दल देश और राज्य की सत्ता चला रहा है वह चुनाव में जनमत के पास उसके भावनाओं का सम्मान करते हुए उससे किए गए वायदों के आधार पर यदि बजट तैयार करता है तो इसमें उसको आपत्ति क्या है। हम एक राजनीतिक दल हैं और राजनीतिक दल जनता में जो वायदे करता है, जिसके आधार पर निर्वाचित होकर आता है, उसको पालन करने के लिए प्रावधान कर रहे हैं। ये तो विपक्ष को यह टिप्पणी करने की जगह हमसे शिक्षा लेनी चाहिए कि हम जो वायदे करते हैं वैसा बजट बनाते हैं, वे जो वायदे करते हैं वो सरकारों में आने के बाद भूल जाते हैं, अपने खुद के स्वार्थों में लग जाते हैं।
मैंने कहा ना कि मैं बजट की विशेषताओं पर वन बाई वन जाने की जगह आपको धन्यवाद किया, आपने उसको खुद इंगित किया। यह अपने आप में योगी सरकार का जो संकल्प है, और योगी सरकार ने किसानों के हित, नौजवानों के हित, बेहतर कानून व्यवस्था के साथ साथ एक जो पूरे देश दुनिया में झलक दिखाई है कि भारत के सांस्कृतिक गौरव, भारत के आध्यात्मिक गौरव को उत्तर प्रदेश से आगे बढ़ाने में हम कोई कसर छोड़ेंगे नहीं, उसके लिए यह अयोध्या विश्वनाथ जी के कॉरिडोर, गौवंश संरक्षण, ये सारे प्रावधान करके योगी जी ने अपने उस दृढ़ निश्चय का परिचय दिया है। तो बहुत अच्छी बात है, देश की जनता देख रही है, तस्वीर बिल्कुल क्लियर है। देश में एक तरफ सारे करप्ट्स, सारे भ्रष्टाचारी एक तरफ और एक साफ सुथरी पार्टी के नेता एक तरफ हैं। देश इसमें हमारे लिए तो अनुकूलता बनती जा रही है। कल मैंने बुलंदशहर और अलीगढ़ की सभाओं में खुद कहा है, चोरी और सीना जोरी बुजुर्गों ने कुछ कहा था, वह उदाहरण ममता प्रस्तुत कर रही हैं। कांग्रेस और ये तमाम जो दल बीजेपी के खिलाफ खड़े हैं, दिक्कत क्यों है? क्योंकि ये लोग सत्ता में आकर के सत्ता से जनता के धन को चूसते हैं, जनतंत्र को खोखला करते हैं। मोदी जैसा ईमानदार नेता इन चीज़ों को संरक्षण नहीं दे रहा है। हम थोड़े उनके पीछे पड़े हैं। सभी जांचें सर्वोच्च न्यायालय के आदेशों के ऊपर हो रही हैं। हाँ, हम यही कर रहे हैं कि निष्पक्ष जांचें हों, उसको हम, इसके पहले सरकारें ऐसी जांचों को दबा देती थी। हमारी सरकार दूध का दूध पानी का पानी साफ सुथरी सरकार है। इस नाते ये आज किस किस बात के लिए बीजेपी डरेगी? कांग्रेस का है क्या उत्तर प्रदेश में? कांग्रेस का एक ब्लॉक में, एक गांव में आदमी नहीं है। जिलों में उनके पुराने दफ्तर हैं या कोई दुपट्टाधारी कांग्रेस के पदाधिकारी हैं। टोटली डिस्कनेक्टेड पार्टी है पब्लिक से। अगर सपा बसपा सपोर्ट नहीं दे तो अमेठी और रायबरेली में वो खड़े होने की स्थिति में नहीं है। और मैं बता दूं, अमेठी रायबरेली भी बीजेपी उनसे छीनने जा रही है। है क्या कांग्रेस का उत्तर? पहले भी कहा था कि कांग्रेस इतने सब जो भी उनके पास थोड़े बचे हुए अच्छे नेता, उनको छोड़ के परिवार से ऊपर उठ नहीं सकती। राहुल और प्रियंका से ऊपर उठ नहीं पा रही है कांग्रेस। और आज जब एक भ्रष्टाचार की जांच में पतिदेव को सामना करना है तो श्रीमती जी ने जो है आज उनने मीडिया को भी कहा, स्वयं प्रस्तुति करके कि मेरे लिए पति पहले है, समाज और अन्य विषय बाद में है। अब इससे ज़्यादा मैं क्या कहूँ, समाज खुद इसका निर्णय करे।
रोड शो भी करने वाले हैं लखनऊ में, कितना असर डालेगी?
ये अपने आप में भारतीय राजनीति का विलक्षण रूप होगा कि भ्रष्टाचार की जांच के परिस्थिति में कोई रोड शो करे तो निश्चित तौर से जनता देखेगी कि किसके लिए रोड शो हो रहा है, क्योंकि भ्रष्टाचार की जांच हो रही है तो उसका जवाब जनमत खुद देगा।
पांडे जी, कलकत्ता में जो रैली हुई है योगी जी की, उसमें अब ममता बनर्जी का कहना है कि बिना परमिशन के रैली हुई है, उस पर कार्रवाई होगी।
योगी आदित्यनाथ ममता बनर्जी के इस गैर कानूनी कार्रवाई का सामना करेंगे और ममता बनर्जी के सभी गैर कानूनी कार्रवाइयों का सामना भाजपा के लोग वहाँ कर रहे हैं और आज भाजपा ममता के सामने डट के मुकाबला कर रही है उनके हर अत्याचार का, और अत्याचारी सरकार को उखाड़ फेंकने तक भाजपा वहाँ डटी रहेगी।